रंजना की पार्शाला की ओर से आप सभी को नवरात्रों के पावन दिनों की हार्तिक बदाईया वे शुब कामना हैं तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज के दिन हम कौन सी माता की पूजा वेरात्ना करेंगे Goddess Skand Mata is worship on the fifth day of Navratri She is the mother of Lord Kartikya or Skand who was chosen as commander-in-chief by the gods in the war against demons देवी Skand Mata का वर्ण पूनताह शुब्र है अर्थात मिश्रित है ये कमल पर विराजमान है इसी कारण इन्हें पदमासन विद्यवाहीनी दुरगा भी कहते हैं देवी Skand Mata की साधना का संबंध व्यक्ति के सेहत और बुद्धिवता से है Skandha is one of the name of Shubramanya or Lord Murgya or Kartik and the general of army of the devas and the most handsome god Skandha Mata is the mother of Kartik, she is also known as Padmasana This is the motherly form of Maa, Durga दुरगा की पांचवी शक्ति को Skandha Mata कहा गया है Kartikya की माता होने के कारण इन्हे Skandha Mata कहा जाता है Skandha Mata की चार भुजाएं है माता अपने दोनों हातों में कमल पुष्प धारण किये हुए है और एक हात में कुमार Kartikya को गोत मिलिये हुए है Skandha Mata की पुजा से होती है संतान और धन की प्राप्ती Skandha Mata को कमल का फूल जरूर चढ़ाएं मा को चंपा का फूल चढ़ाकर प्रसंद कर सकते हैं इसके साथ ही ओम देवी Skandha Mata नमहा का जाप भी करें Skandha Mata की पूजा वे अराधना से हमें दुखों से मुक्ती मिलती है आज की मा का अराधना मंत्र है या देवी सर्व भूतेशू मात्री रुपेंड संस्तिता नमस्तस्ये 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 नमुनमहा आज का शुबरंग है पीला तो आज आप सभी पीले रंग के बस्त्र धारण करें और मास्क अंद माता की पूजावे अराधना करें इप लाइक आवर वीडियो प्लीस लाइक और सब्सक्राइब तो आवर चैनल और हिट दे बैल आइकन तिल देन, have fun learning विद रंचना की पाच्छाला